झगड़े के बाद पत्नी मैं घर छोड़ के जा रही हूँ।
बैगन।
पति बोला, भाग जा बहन की लौड़ी, जल्दी जा, नहीं तो तेरी गांड मार लूँगा। पत्नी बोली, बस तुम्हारी यही मीठी बातें तो जाने नहीं देती, रुको सरसों का तेल लेकर आती हूँ।
आय।
लड़की ने अपने पड़ोसी के घर की बेल बजाई, औरत ने दरवाजा खोला। लड़की बोली, आंटी जी थोड़ा सरसों का तेल मिलेगा, मेरा बॉयफ्रेंड आया है। औरत बोली, वैसलीन ले जाओ, ज्यादा मजा आएगा। लड़की बोली, आंटी पकौड़े तलने हैं। फौजी तीन साल बाद लौटा। पत्नी दुपट्टा गिराकर बोली, देखो हवा ने मेरी क्या उड़ा दी। फौजी चुप रहा। पत्नी फिर कुर्ती उतार दी और फिर सलवार उड़ा दी और बोली, देखो हवा ने क्या उड़ा दी। फौजी गुस्से में पैंट उतार कर बोला, देखो बम ने क्या उड़ा दिया। महिला के पेट में दर्द था। ऑपरेशन के बाद मूली और बैगन निकले। पति बोला, डॉक्टर साहब ये सब्जी पेट में क्या कर रहे थे? डॉक्टर बोला, भोसड़ी के समय समय से पेलता तो सब्जी की जगह बच्चा होता, जिनको समझ नहीं आया दोबारा देखो। मालकिन को उदास देखकर नौकरानी ने कारण पूछा तो मालकिन ने बताया, मेरे पति ऑफिस की सुंदर लड़की को पेलते हैं। नौकरानी ने कहा, नहीं ऐसा कभी नहीं हो सकता, ये सब आप मुझे जलाने के लिए कह रही हो ना। आदमी दो हफ्ते के बाद घर पहुंचा तो देखा पत्नी दूसरे से ठुकवा रही थी। आदमी चिल्लाते हुए, तेरी बहन का तुझे बिल्कुल मेरी याद नहीं आई। पत्नी ने जवाब दिया, मुझे इतना ही याद होता तो दसवीं में पास ना हो जाती।
गजब बेइज्जती है।
क्या करूँ मैं इसका?
बेटा बोला, पापा मुझे एक भाई चाहिए, वो भी आज और अभी।
बैगन।
बाप बोला, बेटा इस काम में नौ महीने लगते हैं। बेटा बोला, पापा आप तो कॉन्ट्रैक्टर हो, पांच छह आदमी लगा दो, काम जल्दी हो जाएगा।
साले तू।
कुंवारी लड़की ने कॉलेज में जवान लड़के को देखकर अपने दिल पर हाथ रखकर पूछा, क्या मुझे उससे प्यार हो गया? दिल ने बहुत खूबसूरत जवाब दिया, तेरी बहन का औजार जहां घुसेगा छेद से पूछ, मेरा काम है ब्लड सप्लाई करना।